Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों यहाँ पे आज हम लोग यहाँ पे क्लास एट के जो Geography सब्जेक्ट है Resource and Develop Development, इसके जो एमसीक्यूज़ हैं जो एक्सरसाइज में दिए गए हैं एमसीक्यूज टोटल उन्नीस एमसीक्यूज दिए गए हैं, इसको हम लोग आज के इस वीडियो में कवर करेंगे, जो सारे ही सिविल सर्विसेज जो एग्ज़ाम है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज का पहला प्रश्न यहाँ पे, Which one of the following does not make the substance a resource? तो resource की सब्सटेंस क्या होती है दोस्तों? resource उन चीज़ों को बोलते हैं जिसकी कोई यूटिलिटी होती है और जो वैल्यूएबल होता है, ठीक है, उसको हम रिसोर्सेज बोलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यूटिलिटी और वैल्यूज दोनों ही सब्सटेंस हैं, लेकिन क्वांटिटी यहाँ पे सब्सटेंस नहीं है। तो नॉट पूछा है तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा वन का सी। दूसरा है which one of the following is a human made resource. अब resource में भी दो टाइप की होती है, एक होती है नेचुरल resource, एक होती है human made resource. Human made resource में आप देख सकते हो यहाँ पे which one of the following is human made resource, medicine to treat cancer, ये ह्यूमन द्वारा बनाया जाता है, तो ये, ये हमारा ह्यूमन मेड resource हो जाएगा। स्प्रिंग वाटर और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट ये नेचुरल हमारी रिसोर्सेज है, तो दूसरा का ए हमारा आंसर हो गया। आ, तीसरा प्रश्न आज का दोस्तों, कम complete the statement, non renewable resources are. Non renewable resources क्या होते हैं? जिसकी लिमिटेड स्टॉक होती है, ठीक है, those which have limited stock जो ख़त्म हो सकती है उसको बोलते हैं नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज। तो थ्री का ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक है। मेड बाय ह्यूमन बीइंग इसको बोलते हैं human made resource, derived from non living things इसको बोलते हैं एबायोटिक रिसोर्सेज। तो हमारा पहला ही आंसर हो गया थ्री का ए। आज का चौथा यहाँ पे प्रश्न है, which one of the following is not a factor of soil formation. Soil formation की फैक्टर्स आप देखोगे तो क्लाइमेट होती है, पेरेंट रॉक होती है, रिलीफ होती है, ठीक है, आ, ये सब हमारी ऑर्गेनिक मैटर, फ्लोरा फाउना, ये हमारे क्लाइमेट सॉइल की फॉर्मेशन की फैक्टर्स होती है और टाइम होती है। यहाँ पे नॉट में आप देखोगे सॉइल टेक्सचर एक सॉइल की प्रॉपर्टी है, ना कि फैक्टर्स। तो फोर का हमारा बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। सॉइल टेक्सचर एक फैक्टर नहीं है सॉइल की फॉर्मेशन के लिए। आज का पांचवा प्रश्न है यहाँ पे, which one of the following method is most appropriate to check soil erosion in steep slope. Steep slope में soil erosion करने के लिए मोस्ट अप्रोप्रिएट पूछा है। अप्रोप्रिएट हो सकते हैं लेकिन मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या होते हैं?
तो आप देख सकते हो हिली एरिया में जो की जाती है टेरेस कल्टीवेशन की जाती है, वो हमारी मोस्ट अप्रोप्रिएट हमारी होती है सॉइल की erosion को कम करने के लिए। ठीक है, शेल्टर बेल्ट भी हमारे मेड़ों पर लगाते हैं, मल्चिंग भी करते हैं, लेकिन यहाँ पे मोस्ट अप्रोप्रिएट हमारी टेरेस कल्टीवेशन हमारी होंगी soil erosion को रोकने के लिए। तो पाँच का हमारा सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। छठा यहाँ पूछा है which one of the following is not a favour of the conservation of nature. Nature के कंजर्वेशन के लिए कौन सा फेवर नहीं है यहाँ पे। Switch off the bulb when not in use, बिल्कुल ही सही है, ये हमारी फेवर करती है। Close the tap immediately after using, इससे भी हमारी सेव होती है water. Dispose of poly packs after shopping, देखो शॉपिंग करने के बाद पॉलीथीन को डिस्पोज नहीं करना चाहिए, उसको रीयूज करना चाहिए। ठीक है, ये हमारी not favour है, तो छः का हमारा सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। सातवां यहाँ पे है लैंड यूज, अच्छा मैच द फॉलोइंग यहाँ पे है। लैंड यूज का क्या मतलब है यहाँ पे, productive productive use of land, तो लैंड यूज को सी से आप यहाँ पे मैच कर सकते हो। Humus and atmosphere, humus and atmosphere आप बोल सकते हो ये हमारी organic matter deposit on top soil होती है। ठीक है, तो हमारे डी से इसको मैच कर सकते हो। और रॉक डैम हम बनाते हैं soil erosion को प्रिवेंट करने के लिए, तो इसको ए से आप मैच कर सकते हो। और बायोस्फीयर हमारी नैरो जोन होती है, contact between lithosphere, hydrosphere and atmosphere, तो इसको आप बी से मैच कर सकते हो। ठीक है, तो ये हमारी मैचिंग हो गया। आठवां प्रश्न यहाँ पे which one of the following is not a characteristic of minerals. Minerals की कैरेक्टरिस्टिक कौन सा नहीं है? तो minerals की बात करोगे तो डेफिनेट हमारी डेफिनेट हमारे केमिकल कंपोजिशन होते हैं, यूजफुलनेस होती है और हमारा अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होती है अर्थ में। अब यहाँ पे देख लेते हैं स्टार्टिंग में क्या दिया है, they are created by natural process, बिल्कुल ये हमारे एक्चुअली कैरेक्टरिस्टिक है minerals का, तो ये हमारी स्टेटमेंट नहीं होगा। They are definite chemical composition, ये भी हमारे कैरेक्टरिस्टिक है minerals का। They are inexhaustible, देखो एग्जॉस्टिबल होता है, इनएग्जॉस्टिबल नहीं होता है, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ये हमारे कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। और डी तो कैरेक्टरिस्टिक है, देयर डिस्ट्रीब्यूशन इज अनइवन, तो आठ का सी हमारा आंसर हो गया यहाँ पे। नवा यहाँ पे which one of the following is leading producer of copper in the world. देखो copper की प्रोडक्शन की बात करें हम तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो हमारी चिले है, ठीक है, चिले हमारी copper की Leading प्रोड्यूसर है, तो हमारा वन का हमारा सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ठीक है, वन का क्या होगा, सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा।
नौ का सी। इसके अलावा आप बोलोगे copper की जो प्रोडक्शन होती है पेरू में भी होती है, तो यदि कहीं पे पेरू दे दे, पेरू चिली दोनों ही मेजर यहाँ पे प्रोडक्शन है। और copper जिस हमारी रॉक में पाई जाती है उसका कलर ब्लू होता है, ब्लू कलर की यदि रॉक आपको मिले तो आप समझना वहाँ पे copper है। तो नौ का सी यहाँ पे आंसर हो गया। दसवां है दोस्तों, which one of the following practice will not conserve LPG in your kitchen. LPG kitchen में conserve करने के लिए, सेव करने के लिए, बचाने के लिए आप क्या करना चाहिए, कौन सा यहाँ पे इंश्योर नहीं करता है। आ, तो यहाँ पे है soaking the dal dal for some time before cooking, इससे हमारी LPG conserve होगी, क्योंकि दाल को यदि सोक कर दोगे, भिगा दोगे तो दाल जल्दी पकेगी। Cooking foods in pressure cooker, pressure cooker से जल्दी खाना पकता है तो LPG हमारी सेव होती है। Keeping the vegetable chopped before the gas for cooking, vegetable को पहले से रेडी रखना गैस को जलाने से पहले, इससे भी हमारी LPG सेव होती है। Cooking food in open pan kept in low flame, इससे हमारी गैस बहुत ज़्यादा ख़त्म होती है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, ये हमारी conserve करने के तरीके नहीं है। दस का हमारा डी यहाँ पे आंसर हो गया। ग्यारहवां यहाँ पे दोस्तों Horticulture means, देखो Horticulture means fruits vegetation को कॉमर्शियल लेवल पे डेवलप सॉरी उसको उगाना, उसको बोलते हैं Horticulture. ग्यारह का हमारा ए यहाँ पे आंसर हो जाएगा। बारहवां की बात करें Golden fiber refers to, देखो जूट को Golden fiber बोलते हैं और जूट की कल्टीवेशन सबसे ज़्यादा वेस्ट बंगाल में होती है, असम में होती है। ठीक है, इसके लिए क्लाइमेट हैवी प्रेसिपिटेशन और हाई टेम्परेचर दोनों ही ज़रूरत पड़ती है। तो जूट हमारा बारह का सी हमारा हो गया, उसको बोलते हैं Golden fiber. अब यहाँ पे coffee की प्रोडक्शन का लीडर प्रोड्यूसर कौन है, तो coffee के क्षेत्र में दोस्तों यहाँ पे आपको ब्राज़ील Leading प्रोड्यूसर देखने मिलेगा coffee के क्षेत्र में। और आपको कमेंट करके बताना है कि इंडिया में सबसे ज़्यादा coffee के प्रोडक्शन कौन सा स्टेट करता है, आपको कमेंट करके बताना है। Leading प्रोड्यूसर यहाँ पे ब्राज़ील है। तेरह का ये यहाँ पे आंसर हो जाएगा। इसके अलावा यदि सेकेंड आपको प्रोड्यूसर बोले तो हमारे कोलंबिया सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। फिर थर्ड में इंडिया आता है, ठीक है, इंडिया थर्ड स्थान है यहाँ पे coffee की प्रोडक्शन में। अब चौदहवां यहाँ पे है Fort Gloster is located. देखो Fort Gloster आपको कोलकाता में लोकेटेड है, तो जाहिर सी बात है हमारा यहाँ पे वेस्ट बंगाल होगा, चौदह के ए। Fort Gloster एक तरह बोलते फर्स्ट टेक्सटाइल मिल इंडिया का Fort Gloster में इस्टेब्लिश हुआ था, जो बाद में क्लोज कर दिया गया था। चौदह का ए हमारा आंसर हो जाएगा। पंद्रहवां यहाँ पे which one of the following is natural fibre. Natural fibre किसका यहाँ पे एग्जाम्पल है, तो जाहिर सी बात है जूट और कॉटन ये हमारी natural fiber है, तो जूट यहाँ पे पंद्रह का बी हमारा हो गया। आ, ये हमारी नाइलॉन और एक्रिलिन एक्रिलिक ये हमारी आर्टिफिशियल सिंथेटिक हमारी फाइबर होती है।
सोलहवां हो गया which does which does the term population distribution refers. Population distribution की परिभाषा क्या होती है? तो population distribution का आप बोल सकते हो कि द नंबर ऑफ पीपल, एक minute, the way in which people are spread across the given area. C हमारा आंसर हो जाएगा। Population distribution क्या बोलती है? The way in which people are spread across the given area. तो सी यहाँ पे आंसर हो गया। How population is specific area change over time, ये हमारी आ, एक होती है ग्रोथ रेट होती है, ठीक है। सी सोलहवां का सी यहाँ पे आंसर होगा। सत्रहवां है which are three main factors that cause population change. Three main factors कौन कौन से हैं जिससे population change होती है? तो पहला होती है बर्थ होती है, डेथ होती है और माइग्रेशन। तो इसका आंसर हमारा होगा B, birth, death and migration. तीनों फैक्टर के चलते हमारी पॉपुलेशन की चेंज होती है। अठारहवां प्रश्न है In 1999 the world population reached, उन्नीस सौ निन्यानवे में वर्ल्ड पॉपुलेशन सिक्स बिलियन को रीच कर गई थी। तो आपको ध्यान रखना है सिक्स बिलियन इसका आंसर होगा, ठीक है। आ, तो इसके अलावा आप देखोगे तो आ, आप देखोगे 1800 ईस्वी के आसपास हमारी वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन थी वो थी 900 मिलियन, यानी 1 बिलियन से भी कम थी। 1900 ईस्वी की बात करें तो हमारी 1.625 हमारी बिलियन पॉपुलेशन थी। 1950 में दुनिया की 2.5 बिलियन पॉपुलेशन थी, 1975 में 3.9 बिलियन पॉपुलेशन हो गई थी और 1999 में 6 बिलियन पॉपुलेशन हो गई थी। अभी आप करेंट कितनी पॉपुलेशन है आप कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा कि अभी करंट पूरी दुनिया की कितनी पॉपुलेशन है बिलियन में। What is the population pyramid? Population pyramid क्या होता है? देखो ये हमारी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होती है एज को, सेक्स को और कंपोजिशन को और पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में मेल होती है, राइट साइड में फीमेल होती है और एज हमारी इंक्रीज करती है ऊपर जाते तो। तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है हमारी एज, सेक्स, कंपोजिशन और पॉपुलेशन को। तो उन्नीस का हमारा ए यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो ये रहा दोस्तों टोटल उन्नीस क्वेश्चन जो क्लास एट में पूछा गया था। यहाँ पे एम सी क्यूज थे जो हमारी एक्सरसाइज में। तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कितने आपने यहाँ पे सॉल्व किए, कितना सही रहा। तो आज के लिए बस नहीं दोस्तों, thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.